हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज आपको कुछ दिख रहा होगा, हम बड़ों का पैर क्यों छूते हैं? दोस्त, ये अध्यात्म का टॉपिक है, ये हम लोगों के बस से बाहर की बात है। आज फिफ्थ ऑफ सितंबर 2022, आज शिक्षक दिवस है। बहुत सारे बच्चों ने इस दिन को सेलिब्रेट करा, मेरा पैर छुए। कुछ बच्चे उसमें ऐसे थे जिन्होंने ये पूछ डाला कि सर हम लोग बड़ों का पैर क्यों छूते हैं। ये बहुत ही कठिन प्रश्न था मेरे लिए, ये बहुत ही अनोखा टाइप का प्रश्न था मेरे लिए। आपको पता होगा, बट हमको ऐसा लगता है कि मेरे लिए थोड़ा कठिन था इसका उत्तर दे पाना। सोचे क्यों ना हम आप लोगों के साथ शेयर करें। हम लोग बड़ों का पैर क्यों छूते हैं दोस्त? बहुत सारे लोगों से आप सुनेंगे तो अलग-अलग तरह का जवाब आपको देंगे। कोई बोलेगा हम लोग सम्मान करने के लिए पैर छूते हैं, हम लोग को आशीर्वाद चाहिए इसलिए हम लोग छूते हैं। सब बात सही है, कहीं पर कोई किंतु परंतु नहीं है दोस्त, एवरीथिंग इज राइट। बट जो मैं सोचता हूँ, being a teacher, guide, mentor, मुझे ऐसा लगता है कि जब हम लोग किसी के पैर को छूते हैं तो उसका सबसे बड़ा कारण ये होता है कि हमारी श्रद्धा होती है सामने वाले के प्रति। चाहे हम अपने पिताजी का पैर छुएं, माताजी का छुएं, दीदी, भैया, गुरु, परिजन, किसी का भी पैर छूते हैं तो हमारी उनमें श्रद्धा होती है। उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात जो मुझे लगता है, जैसे जब हम लोग किसी का पैर छूते हैं, मान लेते हैं एक छोटा सा हम कार्टून बनाते हैं, बट कार्टून को कार्टून मत समझिएगा क्योंकि हम फोटो नहीं बना पाते हैं, बस हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे मान लेते हैं कि ये हमारे एक सज्जन हैं, चाहे हमारे पिताजी, माताजी, कोई भी हमसे जो बड़े हैं, ये अगर ये खड़े हैं और इनका ये पैर है, ठीक है दोस्त, इनका ये पैर है, ये इनका हाथ है, हो सकता है ये इनका हाथ है, ठीक है। अब हम लोग हैं जो हम लोग छोटे हैं, ये बड़े हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग का ऐसे सर हो जाता है और ऐसे हम लोग का झुके हुए हैं दोस्त, ऐसे नहीं, थोड़ा नज़दीक कर देते हैं। अगर हम लोग ऐसे झुके हुए हैं, पैर छू रहे होते हैं, ठीक है, आ, ये हम लोग ऐसे खड़े हैं, थोड़ा सा गजब टाइप का बन रहा है फोटो, बट बर्दाश्त कीजिएगा दोस्त।
हम लोग का पैर ऐसे हम लोग छू रहे होते हैं, ऐसे हम लोग पैर छू रहे हैं। अगर हम लोग ऐसे पैर छूते हैं, इसका मतलब क्या होता है? अगर मान लीजिए कि किसी का सर अगर पॉजिटिव चार्ज है और पैर अगर निगेटिव है, याद होगा हम लोग जानते हैं करंट कैसे फ्लो करता है। करंट हमेशा पॉजिटिव टू निगेटिव फ्लो करता है दोस्त। इसका मतलब क्या होता है कि हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ होता है, मतलब higher potential to lower potential. तो अगर हम लोग किसी का माथा को समझ लें पॉजिटिव है, पैर को समझ लें निगेटिव, यानी कि करंट कैसे फ्लो होगा, पॉजिटिव टू निगेटिव। जब हम लोग छोटे होते हैं अपने गुरु का पैर छूते हैं, बड़ों के जगह पर हम लोग गुरु भी अगर लिखें तो आज बहुत अच्छा लगेगा, आज बहुत अच्छा लगेगा दोस्त, गुरु का पैर क्यों छूते हैं। जब हम लोग पैर छूते हैं अपने गुरु का, अपने से बड़ों का, तो ये जो करंट का, एनर्जी का जो फ्लो है दोस्त, इनके पैरों से निकलता है। जैसे सर से तो कोई चीज़ नहीं निकलता ना, हमेशा पॉजिटिव टू निगेटिव फ्लो करता है, पॉजिटिव टू निगेटिव। तो जो ऐसे फ्लो कर रहा है करंट, यानी हमारे एनर्जी फ्लो कर रही है, और जब हम लोग झुक के इनसे लेते हैं, हम लोग अपने हाथों से उनके शरीर से निकला हुआ एनर्जी को स्वीकार कर रहे होते हैं। मुझे ऐसा लगता है ये एनर्जी हम लोगों के अंदर में आती है। और हम लोग लोग को क्या बोलते हैं, खुश रहो, जुग जुग जियो, चिरंजीवी भव, आयुष्मान भव। मतलब क्या हो रहा है, वो अपनी एनर्जी को हमारे साथ शेयर कर रहे हैं, वो अपनी एनर्जी को हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। क्लियर है दोस्त? अब दूसरी बात यह बोला जाता है कि हम अपने दाएँ हाथ से दाएँ पैर को और बाएँ हाथ से बाएँ पैर को क्यों छूते हैं। इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है दोस्त। मान लेते हैं कि दो करंट का वायर है, एक प्लस है एक माइनस है। करंट कैसे फ्लो होता है? जब हम लोग एक नया तार जोड़ते हैं तो कैसे जोड़ते हैं दोस्त? क्या हम लोग, एक ये वायर है, ये प्लस है, एक माइनस है, तो हम लोग कैसे जोड़ते हैं? ये इसमें जोड़ते हैं और ये इसमें जोड़ते हैं क्या? ये गलत मेथड है दोस्त, रॉन्ग मेथड है। तो हम लोग क्या करते हैं, जब ऐसे दो वायर होता है, दो वायर होता है, ये माइनस होता है, ये प्लस होता है, ये प्लस होता है, माइनस होता है, तो हम लोग प्लस को प्लस में जोड़ते हैं और माइनस को माइनस में जोड़ते हैं, तब जाकर करंट दो दोस्त फ्लो होता है प्रॉपरली। तो यदि हम लोग अपने दाहिने हाथ से, क्या बोले, दाहिने हाथ से, राइट हैंड से राइट लेग और लेफ्ट हैंड से लेफ्ट लेग अगर हम लोग टच करें तो शायद हम लोग का करंट का जो फ्लो है ना दोस्त, बहुत अच्छे से होगा। मतलब अगर हम लोग किसी को प्रणाम करते हैं, जैसे मेरा जो दाहिना हाथ है सामने वाले के दाहिने पैर को, और बायां हाथ है सामने वाले के बाएं पैर को, अगर हम लोग ऐसे छू के अगर क्रॉस क्रॉस कर कर अगर हम लोग प्रणाम करते हैं तो जो करंट का फ्लो है, यानी कि जो एनर्जी का फ्लो है ना दोस्त, ये प्रॉपर तरीके से हमारे शरीर के अंदर में आएगा। ये हमको ऐसा लगता है। अब इसमें कितनी सच्चाई है दोस्त हमको नहीं पता है, बट हम ट्राई कर रहे हैं इसको लॉजिकल समझने की और आपके साथ शेयर करने की। ये याद रखिएगा, अगर हम लोग सिंपल ऐसे टच करते हैं ना दोस्त, ऐसे टच करते हैं मतलब हम लोग क्रॉस उल्टा कर रहे हैं, जो कि एक गलत तरीका है। अगर हम लोग सीधा चाहते हैं कि करंट हमारे शरीर में पूरा आए, उनके शरीर की एनर्जी हमारे अंदर में आए, और जिस तरीके से हम चाहते हैं हमारी फ्रीक्वेंसी मैच करे, तो दोस्त हम लोग को अपने क्रॉस हैंड से प्रणाम करना पड़ेगा। ठीक है, हमको ऐसा लगता है, क्योंकि राइट हैंड से राइट लेग और लेफ्ट हैंड से लेफ्ट लेग को टच करेंगे तो। दूसरी बात, आजकल दोस्त प्रणाम करने का बहुत गजब का चलन हो गया है, लोग ऐसे घुटने से ही प्रणाम करते हैं, पूरा झुकना भी नहीं चाहते। एक चीज़ सोचिए, एक वायर यहाँ पर है और एक वायर यहाँ पर है, क्या दोनों में करंट फ्लो हो पाएगा दोस्त? थोड़ा मुश्किल लगता है। लोग आजकल पैर बस यहीं पे झुक के सोचते हैं कि हमने प्रणाम कर लिया, मेरी श्रद्धा हो गई। दोस्त कहाँ से होगा दोस्त? जब तक तार एक दूसरे में टच नहीं करेगा करंट फ्लो कैसे होगा? जब तक हम उनके पैरों से एनर्जी को रिसीव नहीं करेंगे, हमको कहाँ से वो आशीर्वाद मिल पाएगा दोस्त? इसलिए हम लोग पहले ज़माना में क्या होता था पता है, लोग साष्टांग करते थे, अपने सर को उनके पैरों में टच करते थे दोस्त, अपने सर को उनके पैरों में टच करते थे, साष्टांग करते थे, ताकि जो उनके शरीर की जो एनर्जी है ना वो बिल्कुल हमारे शरीर में समाहित हो जाए। लेकिन आजकल तो लोग, हम लोग दोनों पैर को भी छूना हम लोग के लिए दूभर हो गया दोस्त। हम लोग दोनों पैर भी टच नहीं करते ढंग से, हम लोग तो बस घुटने पे ऐसे झुकते हैं, घुटने से प्रणाम कर लेते हैं। तो हमको लगता है दोस्त कि हम सबको अपने से बड़ों का, जिनको भी हम श्रद्धा करते हैं, हम आदर करते हैं, कम से कम दोनों पैरों को सीधे हाथ से, मतलब दाहिने हाथ से दाहिना पैर, बाएं हाथ से बायां पैर को कम से कम ज़रूर छुएं, प्रणाम करें, उनकी एनर्जी को हम लोग अपने अंदर आत्मसात करें। दोस्त एनर्जी की बहुत कमी है पूरे दुनिया में, आशीर्वाद की बहुत कमी है। जितना आशीर्वाद बटोर सकते हैं बटोर लीजिए। हम तो दोस्त बोलते हैं तीन चीज़ दुनिया में बहुत सारा है, आज आपका शेयर कर रहे हैं। दुनिया में आशीर्वाद की बहुत कमी है, जितना आशीर्वाद बटोर सकते हैं बटोर लीजिए। दूसरा, ज्ञान भरा पड़ा है दोस्त, जितना ज्ञान बटोर सकते हैं बटोर लीजिए। और ज्ञान बटोरने के लिए दोस्त हमेशा अपने गुरु के चरणों में ही जाना पड़ेगा, दूसरा कोई उपाय नहीं है दोस्त। गुरु के चरणों में ही जाइए, उनके पैर को पकड़कर जितना ज्ञान ले सकते हैं ले लीजिए, क्योंकि वही एक इंसान है जो आपको तार सकते हैं, आपके नैया को पार लगा सकते हैं। याद है ना, गुरु गोविंद दो खड़े काको लागो पाए, गुरु गुरु बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। ध्यान रखिएगा दोस्त। और तीसरा, बाजार में बहुत पैसा है, जितना बटोर सकते हैं बटोर लीजिए, इसके लिए कोई लिमिट नहीं है दोस्त। अपने बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल कीजिए, लेकिन हाँ एक चीज़ ज़रूर, किसी का हक ना मारें, किसी का हक नहीं लीजिए दोस्त। दूसरे का अगर एक रुपया आप रखते हैं ना दोस्त, तो आपके जेब से सौ रुपया कैसे निकलेगा आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते। दूसरे के जेब का एक रुपया भी कभी नहीं, दूसरे का धन मिट्टी के समान। दोस्तों श्लोक तो पढ़े थे बट याद नहीं है, बट दूसरे का धन मिट्टी के समान होता है। कभी भी कभी भी कभी भी दूसरे की संपत्ति पे नजर ना रखें, दूसरे का सम, एक रुपया भी अपने पास ना रहने दें। जहां तक हो सके दे दें, रखने की कोशिश न करें दोस्त। याद होगा, एक मुट्ठी अनाज जब हम छींटते हैं खेतों में तो पता नहीं कितनी बोरियां भर जाती है। याद रखिए, ये मुट्ठी और बोरी का रिश्ता बहुत बड़ा है। हम थोड़ा देते हैं और कितना ज़्यादा पा लेते हैं पता नहीं चलता है दोस्त। एक बीज बोते हैं, कितना फल लग जाता है हमारे पेड़ में पता नहीं दोस्त, बट एक फल तो देना तो पड़ेगा ना। धरती माता है, चाहेंगी तो ज़रूर। इसलिए दोस्त ध्यान रखेंगे, हम लोग बड़ों को प्रणाम क्यों करते हैं, जो हमको समझ में आया आपके साथ शेयर किया दोस्त। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।